बहुत ही ग्लोबल सा टर्म है, मींस बोलने का मतलब उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं। एक पेशेंट हमारे पास ओपीडी में आता है और बोलता है कि वो बिल्कुल चुपचाप बैठ जाता है, उसकी बॉडी लैंग्वेज से ही पता चलता है कि उसने अपना हाल फिलहाल एक स्पर्म काउंट कराया एंड वो Semen Count कराने के बाद वो काफ़ी स्ट्रेस में है। Semen Count के बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं। मीन सबसे पहले आपका वॉल्यूम होता है, उसका कलर होता है, उसकी मोटिलिटी होती है। मोटिलिटी मतलब स्पर्म किस तरह से चल रहा है। मोटिलिटी के भी अलग अलग पैरामीटर्स होते हैं, means rapid progressive, progressive, non motile और टोटली जो डेड स्पर्म्स होते हैं। स्लो प्रोग्रेसिव भी होता है। एंड फोर्थली होता है मॉर्फोलॉजी। मॉर्फोलॉजी मीन्स आपका लुक कैसा है। हर स्पर्म का एक हेड होता है, एक नेक होता है और टेल होता है। तो ये देखना पड़ता है कि वो हेड, नेक, टेल तीनों में कोई प्रॉब्लम है या नहीं, या सभी में प्रॉब्लम है। तो अब हम इसको एक एक करके आपको इस चीज़ का वर्णन करते हैं और इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं कि इनमें से कौन कौन पैरामीटर्स हैं जिनको हम ट्रीट कर सकते हैं या उनमें कुछ बेटर हो सकता है एंड पेशेंट नेचुरल कंसेप्शन कर सकता है, या क्या आपको सीधे आईवीएफ के लिए चले जाना चाहिए। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट पेशेंट आता है जिसके कि बाकी सब कुछ नॉर्मल है लेकिन उनके वॉल्यूम कम आते हैं। ऐसे पेशेंट्स हमारे पास आते हैं कि जो स्पर्म की वॉल्यूम ही बहुत कम है। उस केस में बहुत बार सीमेन एनालिसिस भी ठीक से नहीं हो पाती अगर वो छोटे लैब्स में डालते हैं जाते हैं। उन पेशेंट्स को भी नहीं डरना चाहिए जिनके वॉल्यूम्स कम है। इस केस सेंटर में उन्हें कोई किसी भी आईवीएफ सेंटर पे जाना चाहिए, because IVF centre में जो कम वॉल्यूम के स्पर्म्स होते हैं उनको हम अच्छे से देख सकते हैं। उनमें हम उनको मीडिया डाल के उनका वॉल्यूम ग्रो करके उनको हम फिर एनालिसिस करके पेशेंट को बता पाते हैं कि उसके अंदर स्पर्म्स आ रहे हैं कि नहीं। उसके बाद हमें उसकी जो स्पर्म आती है उसकी लुक, मतलब कि उसकी जो कलर है वो किस तरह की है। बहुत बार कलर से ही पता चल जाता है कि उसमें पस सेल्स हैं कि नहीं, या उसमें रेड ब्लड सेल्स आ रहे हैं कि नहीं। अगर पस सेल्स और रेड ब्लड सेल्स आ रहे हैं तो वो फुल्ली क्योरेबल है आपका। उसके बाद हम आते हैं मोटिलिटी पे। बोलने का मतलब कि ये स्पर्म्स किस तरह से मूव कर रहे हैं, क्या ये रैपिड प्रोग्रेसिव है। हमें सिर्फ मतलब होता है जो स्पर्म्स होने चाहिए वो रैपिड प्रोग्रेसिव कितने हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। मीन्स जो रैपिड प्रोग्रेसिव स्पर्म होते हैं वही चल करके आपकी बच्चेदानी के अंदर ऊपर तक जाते हैं और एक एग को कैच करके उसके अंदर एक तरह से सोचो आप तो ड्रिल करके उसके अंदर उनका हेड घुसता है एंड वो उस एग को मैच्योर मतलब फर्टिलाइज करते हैं और एक एम्ब्रियो बनता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके रैपिड प्रोग्रेसिव काउंट कितने। जैसे पेशेंट्स आते हैं उनके 100 मिलियन काउंट हैं लेकिन ऑल इमोटाइल है, 90% इमोटाइल है। तो उस केस में पेशेंट खुश खुश हो जाते हैं कि मेरे तो 100 मिलियन काउंट है।